नमस्कार मित्रों, सभी स्वागत पर हम यहाँ पर बात करेंगे सैफई पैरामेडिकल प्रवेश परीक्षा जो संपन्न हुई थी 7 जनवरी 2021 को, उसकी फर्स्ट काउंसलिंग हुई है। अब second counselling के लिए registration की हम बात करेंगे जो 21 जनवरी 2021 से होना है और ये कितनी सीटों के सापेक्ष होगा इस पे हम बात करेंगे इस वीडियो में। तो अगर आपको लग रहा है कि ये वीडियो आपके लिए महत्वपूर्ण है तो और इसी तरीके के वीडियो आप चाहते हैं कि आपको रेगुलर इंटरवल पर मिलते रहें एजुकेशन से रिलेटेड, तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें मेरे चैनल को और बगल में दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस करना ना भूलें। तो आइए शुरू करते हैं आज का ये महत्वपूर्ण वीडियो। देखिए, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि डेट की, किस डेट से किस डेट तक सेकेंड राउंड की का पंजीकरण स्टार्ट होगा। तो देखिए यहाँ पर जो बताया गया है आप देख सकते हैं कि जो प्रथम काउंसलिंग के लिए पंजीकरण था वो 13 से 14 जनवरी के मध्य यानी 15 जनवरी तक दिखाया गया था। यहाँ पर मिसप्रिंट की हम बात को समझ लेते हैं। अब यहाँ जो सेकंड राउंड की काउंसलिंग की बात यहाँ की जा रही है कि जो पंजीकरण है, अब देखिए ऑनलाइन पंजीकरण करना है और काउंसलिंग की डेट यहाँ भौतिक तिथि यहाँ पर दी गई है। तो हम सेकंड राउंड की जो बात की जाएगी, जितनी सीटें बची हैं उनके सापेक्ष यानी 21 जनवरी से 22 जनवरी के मध्य ये किया जाएगा और इसकी जो काउंसलिंग है वो 23 से 25 जनवरी के बीच जो है रहेगी। उसके बाद माप आप रिक्त सीटें जितनी रह जाएंगी उनके अकॉर्डिंग अगली बात यहाँ पर की जाएगी जो नेक्स्ट होगी। फ़िलहाल आप मान के चलिए 21 से 22 जनवरी के मध्य जो है आपका registration होगा और 23 से 25 के बीच में आपकी काउंसलिंग की जाएगी। तो बाकी चीज़ें देखते हैं कि कितनी सीट्स यहाँ पर बची हैं। आपको डेट कंफर्म हो गई होगी कि सेकंड राउंड के लिए पंजीकरण कब से किया जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग थी, यहाँ पर संयुक्त पैरा मेडिकल फार्मेसी नर्सिंग प्रवेश परीक्षा 2020 प्रथम काउंसलिंग और डे फोर, यहाँ जो डे फोर के बाद की जो बची हुई रिक्त सीटें हैं तो आप देख सकते हैं स्टार्टिंग ऊपर की तरफ, तो यहाँ जनरल में कोई भी सीट ऊपर आपको यहाँ नहीं नज़र आ रही होगी। आप यहाँ देखिए इस लाइन में यहाँ आपको कोई भी सीट्स नज़र नहीं आई हैं, यदा कदा सीट्स ही कुछ आपको नज़र आ रही हैं। जैसे ऑप्टोमेट्री में आपको यहाँ पर एक सीट, दो सीट्स यहाँ नज़र आ रही हैं। इसी तरीके से आप ओबीसी में भी देखिए सब ब्लैंक हो गई हैं, कोई भी सीट्स नहीं है। यहाँ पर आपको ऑप्टोमेट्री में ही छः सीट्स हैं और डीपीटी में भी छः सीट्स, टेक्नीशियंस, बीएमएलटी, बी फार्मा, ऑप्टोमेट्री, इसमें सब में जो है ज़ीरो सीट्स हो गई हैं, आप देख सकते हैं। तो टोटल सीट्स की अगर हम यहाँ पर बात करते हैं तो आप देख सकते हैं कि टोटल जनरल के लिए सीट्स जो हैं यहाँ पर आपके लिए आठ बची हैं और ई डब्ल्यू एस के लिए जो है यहाँ पर फोर्टी टू बची हुई। इसी तरीके से यहाँ आप देखेंगे तो ओ बी सी के लिए थर्टी थ्री बची हुई हैं, सेवन सीट्स यहाँ पर आगे पी एच और उनके लिए बची। इसी तरह एस सी के लिए यहाँ फिफ्टी थ्री सीट्स बची हुई हैं और सिक्स सीट एस टी के लिए बची हुई हैं। तो ये अगर आप O B C, S C, S T और ई डब्ल्यू एस की अगर आप सीट सिर्फ जोड़ते हैं, आप मैं जोड़ने के बता रहा हूँ कि जनरल और ओ बी सी, एस सी और एस टी और ई डब्ल्यू एस की, तो लगभग अप्रॉक्सीमेटली अगर मैं बात करूँ मोटे तौर पर तो यहाँ सौ सीट्स ही बचती हैं। बाकी पी एच की जो इसमें दिख रही हैं ज़्यादातर आपको वो कल यानी उन्नीस तारीख को जो काउंसलिंग है उसमें फिल हो जाएंगी, उम्मीद करता हूँ उसमें ज़्यादा से ज़्यादा। तो यानी जो सेकंड राउंड का, जो सेकंड राउंड की जो पंजीकरण होगा वो आप मान के चलिए लगभग सौ या एक सौ पच्चीस सीट्स के अराउंड ही सीट्स पर ही काउंसलिंग के लिए पंजीकरण होगा, क्योंकि ये टोटल सीट्स जो हैं सिक्स हंड्रेड सिक्सटी सीट्स थी। तो अब मान के चलिए फाइव हंड्रेड के अराउंड जो है सीट्स five hundred and twenty five करीब सवा पाँच सौ सीट्स करीब भर गई हैं और करीब सौ या सवा सौ सीट्स करीब बचेंगी, उन्हीं पर काउंसलिंग होगी। तो जब बारह सौ की रैंक में इतनी ज़्यादा सीट्स भर गई हैं तो उसके ऊपर कितनी कम रैंक तक ही लोग जाएंगे, यानी बहुत मैक्सिमम आप कह सकते हैं कि चौदह सौ पंद्रह सौ रैंक तक कैंडिडेट्स जाएंगे और सारी सीट्सें लगभग फिल हो जाएंगी। पीएच और बाकी चीज़ों की थोड़ा सा और ज़्यादा जाएगी एस सी एस टी की, और जनरल कैंडिडेट्स बहुत ज़्यादा सौ या दो सौ में रैंक तक और काउंसलिंग हो सकती है, नहीं बारह सौ के बाद तेरह सौ चौदह सौ बस आ, इतनी मैक्सिमम में उनकी सीट्स फिल होती नज़र आ रही हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपके लिए ये वीडियो यूज़फुल होगा। तो मिलते हैं किसी और सवाल, आपके सवालों के साथ किसी और वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।